पिछले कुछ दिनों से लगभग हर दिन हमें कोई ना कोई नया अपडेट देखने मिल रहा है अपकमिंग टीवीज को लेकर, और अब तक लगभग पाँच ब्रांड्स ऐसे हैं जिन्होंने अपनी अपकमिंग टीवीज की ऑफिशियल अनाउंसमेंट कर दी है और इन सभी टीवीज की जो लॉन्च है वो आने वाले 10 से 15 दिनों के बीच ही है। अब इस लिस्ट में और एक नाम जुड़ चुका है और ये नाम है Motorola का। जी हाँ दोस्तों, अब Motorola भी अपनी नई टीवी को लॉन्च करने वाला है। ऑफिशियल अनाउंसमेंट हो चुकी है, फ्लिपकार्ट पर लॉन्च पेज आ चुका है और ये जो टीवी है फ्लिपकार्ट के बिग बिलियन डेज सेल के दौरान लॉन्च होने वाली है। यहाँ पर ये पोस्टर जारी किया गया है और इससे आपको ज़्यादा कुछ पता नहीं चलता है। बेसिकली टीवी का एक्चुअल लुक भी इससे नहीं पता चलेगा, लेकिन कुछ इन्फॉर्मेशन है जो कि मैं आपको बताना चाहूँगा। यहाँ पर Motorola इस बार QLED TVs लॉन्च करने वाला है। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना। तो यहाँ पर जो बजट ब्रांड्स है वो एक स्टेप आगे आ रहे हैं QLED TVs की तरफ। मोस्टली जो बजट ब्रांड्स हैं वो QLED TVs नहीं लॉन्च करते, लेकिन यहाँ पर Motorola की तरफ से इस बार आपको QLED tv मिलने वाली है और यहाँ पर इन टीवीज़ के साथ में आपको Gamepad भी फ्री दिया जाएगा, जिसके लिए Motorola जाना जाता है। तो यहाँ पर फिलहाल ये दो चीज़ें अभी तक हमें पता चली हैं Motorola के अपकमिंग टीवीज़ की। अब सवाल आता है कि यहाँ पर कितने टीवीज़ होंगे और कौन से कौन से वेरिएंट्स लॉन्च किए जाएंगे। अब देखिए, वेरिएंट्स के बारे में तो कोई अभी तक अनाउंसमेंट आई नहीं है, लेकिन जहाँ तक मुझे लग रहा है आपको पिछले साल की तरह ही 32 इंच 40 इंच तक के दो नॉर्मल वेरिएंट्स मिलेंगे, यानी एचडी और फुल एचडी वाले वेरिएंट्स मिलेंगे। और हो सकता है आपको बजट 4K TVs देखने मिले और ऊपर आपको 50 और 65 इंच के दो QLED TVs देखने मिले, या फिर ऐसा हो सकता है कि सिर्फ QLED TVs मिले। तो अभी ये कहना मुश्किल है, लेकिन जहां तक मुझे लग रहा है कि पूरी कंप्लीट रेंज यहां पर लॉन्च होगी जिसमें QLED TVs भी होने वाले हैं। यहाँ पर मैं आपको और एक बात बताना चाहूँगा, Nokia एंड Motorola इनकी जो टीवीज़ देखने मिलती हैं ये बेसिकली फ्लिपकार्ट के पार्टनरशिप के तहत देखने मिलती हैं। और जो Nokia और Motorola ब्रांड है इन्होंने फ्लिपकार्ट के साथ में पार्टनरशिप करी है और इसके तहत ही जो Nokia और Motorola के नाम के होम अप्लायंसेस हैं जितने भी, वो सब यहाँ पर फ्लिपकार्ट मैन्युफैक्चर कराता है और उनकी आफ्टर सेल सर्विस भी फ्लिपकार्ट ही देता है। और यहाँ पर Nokia की टीवीज़ भी इसी बिग बिलियन डे सेल में लॉन्च होने वाली हैं। और जो Nokia की टीवी होगी वो 4K TV series होने वाली है, शायद से वहाँ पर भी आपको 32 इंच और 43 इंच वाले फुल एच डी वेरिएंट्स देखने मिल जाए। और टीवीज़ के अंदर आपको एंड्रॉयड टीवी 11 देखने मिलने वाला है और JBL powered speakers भी मिलेंगे। तो शायद से मुझे ऐसा लग रहा है कि जो Nokia है वो अब बजट कैटेगरी में प्ले करेगा, यानी कि जो तीस चालीस हज़ार या फिर पचास हज़ार रुपये के जो टीवीज़ आते हैं उस रेंज में Nokia रहने वाला है। और जो पचास हज़ार रुपये के ऊपर की कैटेगरी है थोड़ी सी महंगी वाली, जहाँ पर QLED TVs वगैरह आते हैं मोस्टली, वो यहाँ पर अब जो है Motorola कवर करेगा। मे बी मुझे ऐसा लग रहा है कि अब Nokia इसके अंदर प्ले करेगा और Motorola जो है थोड़ा अपर कैटेगरी में प्ले करेगा, because ultimately जो है फ्लिपकार्ट यहाँ पर हैंडल कर रहा है, तो कॉम्पिटिशन ना हो शायद इसके लिए यहाँ पर आपको जो है दोनों कॉम्पिटिशन में ना देखने मिले, या फिर हो सकता है कि आपको Motorola के भी बजट टीवीज़ भी देखने मिले। तो फिलहाल कहना मुश्किल, लेकिन जस्ट मैं अपना ओपिनियन आपके साथ में शेयर कर रहा हूँ। वेल, इसके अलावा बात करी जाए कि Motorola के नए टीवीज़ में आपको स्पेक्स क्या मिलेंगे। देखिए, एक बात तो यहाँ पर पक्की है, हमने 2020 के Motorola TVs को यूज़ करा है। Motorola रिव्यू की बात कर रहा हूँ मैं, काफ़ी बेहतरीन पिक्चर क्वालिटी, काफ़ी अच्छा डिज़ाइन और स्पेसिफिकेशन की बात तो आप करिए ही मत। मतलब जो Motorola रिव्यू Smart tv है वो लास्ट ईयर 2020 के एंड में लॉन्च करी गई थी और वो टीवी इस समय लॉन्च होने वाले लेटेस्ट टीवीज को काफ़ी तगड़ा कंपटीशन दे रही है। लाइक फॉर एग्जांपल आप Mi tv 5X को ले लीजिए, Mi tv 5X अभी रिसेंटली लॉन्च करी गई, लेकिन अगर आप उसे Motorola रिव्यू से कंपेयर करेंगे तो Motorola रिव्यू में पिक्चर क्वालिटी काफ़ी अच्छी है और स्पेसिफिकेशन वगैरह भी आपको काफ़ी अच्छे मिल रहे हैं। तो सोचिए जो टीवी एक साल पहले लॉन्च हुई थी वो इस समय नंबर वन टीवी निकल कर आ रही है, बाकी सारे नए टीवी को कॉम्पिटिशन दे रही है। तो सोचिए जो अभी एक्चुअल इस समय की जो नई टीवी है वो कैसे निकल कर आएगी। तो स्पेसिफिकेशन के मामले में नो डाउट Motorola tv में आपको सभी लेटेस्ट स्पेक्स मिलेंगे, चाहे वो HDMI 2.1 की बात हो, ई सपोर्ट की बात हो, लेटेस्ट एंड्रॉइड 11 या फिर एंड्रॉइड 10 आपको मिलेगा। तो स्पेक्स सॉफ्टवेयर एंड हार्डवेयर के मामले में आपको लेटेस्ट ही मिलेंगे। अब देखने वाली बात ये होगी कि QLED tv में आपको 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है या फिर 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने मिलता है। जहाँ तक मुझे लग रहा है 60 हर्ट्ज के साथ ही आने वाला है। तो अब यहाँ पर बाकी सारे डिटेल्स तो सामने निकल कर नहीं आई हैं। मैंने, मेरे पास जो डिटेल्स थी वो मैंने आपको बता दी, मेरा जो ओपिनियन था और जो मैंने गेस किया है वो भी मैंने आपको बता दिया है। अब सवाल आता है प्राइसिंग का। देखिए प्राइसिंग की बात करी जाए तो जो QLED TVs है वो थोड़े महंगे होंगे, because इस समय टीवी के प्राइसेस भी काफ़ी ज़्यादा हाई चल रहे हैं, ऊपर से QLED tv. तो मेरे हिसाब से एक, एक आइडिया लगाया जाए, अगर 55 इंच की टीवी लॉन्च होती है Motorola की तरफ से तो उसकी प्राइसिंग 65 से 70,000 रुपीज़ तक हो सकती है। इसी के साथ इसके कॉम्पिटिशन में और एक टीवी आने वाली है जो कि है Hisense की तरफ से। 20 तारीख को Hisense इंडियन मार्केट में अपनी QLED tv को लॉन्च करने वाला है। तो हमारे पास दो नए QLED TVs आने वाले हैं बजट कैटेगरी में। तो I hope ये वीडियो आप सभी के लिए इंफॉर्मेटिव रहा होगा। मैंने कुछ अपना ओपिनियन भी आपके साथ में शेयर किया है, कुछ मैंने यहाँ पर गेसिंग भी करी है। तो I hope ये वीडियो आप सभी के लिए यूजफुल रहा होगा। बाकी अगर आप टीवी लेना चाहते हो तो मैं आप सभी को सजेस्ट करूंगा कि आप अभी टीवी मत बाय कीजिए, because cell के दौरान ऑलरेडी अवेलेबल टीवीज़ पर डिस्काउंट भी मिलेगा और बहुत से नए टीवीज़ भी आने वाले हैं। Motorola को मिला के लगभग छः ब्रांड्स यहाँ पर हो चुके हैं जिनके टीवीज़ आपको इंडियन मार्केट में देखने मिलेंगे जल्द ही। तो वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिए ताकि उनको भी पता चल सके कि बाकी आने वाले टीवीज़ कौन से कौन से हैं। इसी के साथ अगर आपको नहीं पता है बाकी के पांच ब्रांड कौन से हैं जिनकी टीवीज आने वाली है, नीचे मैं अपने आर्टिकल का लिंक दे दूंगा। उस आर्टिकल में मैंने सभी अपकमिंग टीवीज के बारे में डिटेल में डिस्कस किया है। आज के लिए इतना ही, मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय सायोनारा।